आप देख रहे हैं दा इंसाइड इस्टोरी तो आज से 17 महीने पहले तारीक थी 26 फरवरी 2023 और इसी दिन दिल्ली के ततकालीन उप्पुख्यमंत्री मनीज सिसौदिया को CBI ने गिरफ़तार किया इसके दो हफते बाद इडी ने भी उनकी गिरफ़तारी की और अब वो जेल से बाहर आ रहे हैं 17 महीने हो चुके हैं तमाम राजनीती हो चुकी है नदियों में काफी पानी बह चुका है और बाहर आते ही मनीज सिसौदिया ने जिस बात का जिक्र किया है वो है सम्विधान बा करते हुए दिखाई दिये हैं तो क्या आम आदमी पार्टी ने अब वहीं राह पकड़ ली है जो की इंडिया गड़बंदन की थी और एक तरह से यूटर्न उनकी राजनीती में आप देखने को मिलेगा क्योंकि मनीज सिसौदिया ने जिस तरह से बाहर आकर जिक्र किया है बाबा साओ भीमराओं मेडिकर का सम्विधान का उससे तो यहीं लग रहा है क्या राजनीतिक मोड आने वाला है इसकी इंसाइड स्टोरी क्या है जानेंगे डॉक्टर संजीर तुर्विज जी वाष्पितकार माय साथ है लेकिन अब एक बड़ा ही ड्रास्टिक चेंज दिख रहा है बाहर आते ही सम्विधान का जिक्र बाबा साओ भीमराओं मेडिकर का जिक्र क्या राजनीतिक तौर पर यूटन लेने की कोशिश उनके क्रिया कलापों से या वानी से नजर आ रहा है किस तरह से देखे इसे देखे इसके दो कारण है और पहला कारण जो है वो तो व्यक्तिकत है और दूसरा जो मौझुदा राजनीत है उस नाव में आते के साथ सवार हो जाने की उनकी अपनी गरज है से सोधिया मत भोलिये कि एक बहुत ही सामान परिबार से आने वाले व्यक्ति जिन्होंने जीवन में संघर्ष किया और वो एक उंचाई तक पहुँचे और जाहिर है कि उनके और उनके कुटम उनके परिबार के लिए ये बहुत ही जटके की बात थी कि वो जेल चले गए एक ऐसे अपराद में जिसमें कि पाया ये गया कि पैसे की लेंदेन और हेरा फेरी शराव की नीती बनानी के लिए की गई मधिवर्ग का कोई भी विक्ति बहुत आसानी से पचा नहीं सकता है इस तरह के आरूप अगर उस पर लगे तो वो भी हमारी आपकी तरह टीवी पत्रकार थे एक जमाने में ऐसे सोधिया जब उनके बेर की ख़वराई आज सायोग था मैं संसद में था तो मैं एक पूर्व संसद जो कि पिछले हाउस में संसद थे इस वाट टिकट नहीं मिली थी भारते जिनता पार्टी के और जिनका क था कि यह तो ठीकी हुआ बहुत गलत हो रहा था तो हमने कहा आपने तो पुलीस में पूरा करियर गुजा रहा है आप बताईए कि क्या गलत हो रहा था तो आफ दर रिकॉर्ड बात है इसे लिए नाम नहीं बता पा रहा हूँ तो उन्होंने यही कहा कि अरे भाई आपने अरेस्ट किया छे महीने हो गए आठ महीने हो गए ट्रायल आपका शुरू नहीं हो रहा है आप कर क्या रहे हैं उन्हें कितने दिन बंद रखेंगे तो एक सामाने भाव था कि अब जो है उन्हें किस कारण से जबरदस्ती बार बार CBI और ED कभी यहां फसा कर कभी नई मिल के भीतर रखा जाए तो क्या वो राजनीति कारणों से था क्योंकि जो काईदा है जो नियम है वो तो यही कहता है कि अगर आपने अरेस्ट किया है तो चारशीट हो जाए उस चारशीट को फाइल करने के बाद चाहे वो ECR फाइल करे ED या CBI करे चारशीट फाइल या फाइलिंग के बाद उसके बाद उसको डिफेंड किया जाए कोर्ट में जिभाई देखिए इनके खिलाफ यह यह ओफेंसेज है और इसके यह सबूत और एविडेंसेज साक्ष हमारे पास है और फिर जो है ट्राइल शुरू हो जाए पर भारतिय न्याय विवस्था आम लोगों को तो जिस तरह से ट्रीट करती है मत पूछिए यहां तो वी आईपी उपनुक्य मंत्री थे इनके मामले में भी जैसा बता रहे हैं 17 महीने के बाद भी ट्राइल तो शुरू नहीं हुआ है या फिर यार्विंद केज रिवाल के मामले में भी चल रहा है और सारी जो जानकारिया जन्मानस को आती हैं वो आती हैं तरसल के यहां से बेल रिजेक्ट हुआ वहां से बेल रिजेक्ट हुआ उस कोट ने कहा इस अदालत में जाईए उस कोट ने कहा कभी भी हम लोगों ने शराब नीती के उपर आर्गुमंट चल रहा है और उसमें कैसे ये सही है वो दोशी है इस तरह की बात कभी भी सामने आम आदमी के आई नहीं कोट में तो हमलोग यहीं सुन रहे हैं कि बेल रिजेक्ट कर दी गई बेल जो गिरफतारी हुई है वो गलत हुई है E.D. ने गलत गिरफतारी किया तो ये इन बातों को लेकर आर्गुमंट हो रहा है जो मूल प्रश्ण है उस पर नहीं हो रहा है तो आज बाबा साहब का नाम लेने की वज़ा यही थी कि सम्विधान में जो human freedom है व्यक्ति की जो आजादी है उसको बड़ा महत्यों दिया गया है और right to freedom of speech and expression में हमारी पत्रकारिता आ जाती है तो यह जो आजादी का अधिकार है व्यक्ति का यह सम्विधान guarantee करता है और अकारण आप किसी को जेल की सलाकों के पीछे नहीं रख सकते हैं आपके पास वज़ा होनी चाहिए उसकी और Supreme Court ने इसके पहले अर्विंद के इजरिवाल के केस में जब ED के मामलों में उन्हें बेल दे दिया और उसके बाद अब इनके केस में मनिस सुधिया के केस में भी ट्राइल शुरू नहीं हुआ शुरुआत में कहा गया था, च्छै-ाथ महीने में हो जाएगा, लेकिन आज अगस्ट में बात हो रही है, नहीं हुआ, तो जाहिर है कि उनको बेल दिया गया है, तो ये एक व्यक्तिकत मामला था, कि आज अगर इस तरह का संविधान हमारा नहोता, बाबा सहाब, भीमराव, उन्होंने ऐसा संविधान न बनाया होता, तो शायद इस तरह से बाहर चले आना आसान न होता, एक कहावत है कि भगवान के घर देर है, लेकिन अंधेर नहीं, तो ये कोर्ट्स के लिए भी लागू होता है, क्या, मतलब जिस तरह का सेनेरियों देखने को मिला है, कोर्ट्स के उसको तातकालिक सजा दे देना, ये नहीं चलेगा, आपको अरेस्ट कर लेते हैं, फिर खास तोर पर ED के मामले में अरेस्ट हो जाती है, बेल होता नहीं है, तो आदमी सजा अपने अपराद की पाएगा, वो तो बहुत बाद में जा करके, अभी तातकालिक तोर पर सजा पाने लगता है, जितने की कोई फैसला भी नहीं आया है, पता है लंबे लंबे अवजी तक आप ये नहीं चलेगा, आपने देखा होगा, रावज एविन्यू कोट की जजज ने दे दिया था, जब बेल अर्विंद के इजरिवाल को और हाई कोट ने मना कर दिया उस बेल क तो सुप्रिम कोट ने दे दिया उस बेल को, प्योंकि बेल को आप रूल बनाएए और जेल को एक्सेप्शन बनाएए, ये नहो के उल्टा हो जाए, अब देखिए, ये ब्योस्ता हमारे सम्विधान की है, तो वेक्तिकत कारण उनके लिए था कि आखिर बहार आ सके, तो सम इम्राव अमेदकर्स साहब के सम्विधान की वज़ा से आ सके, उनके बनाए सम्विधान की वज़ा से आ सके, लेकिन उस सम्विधान के आज की तारीक में राजनितिक माइने भी हैं, वो जो लाल किताब लेकर के कांग्रेस के लोग और अब तो उनके साथ साथ तमाम विप पक्ष के लोग आगे बढ़ रहे हैं और ये कह रहे हैं कि मौजूदा सरकार मोदी जी की सरकार समधान के खिलाफ काम कर रही है और ये जब वो कह रहे थे लोग सभाचनाओ के पहले तो लगता नहीं था कि इस तरह के आर्गूमेंट में कोई दम है लेकिन बहुत गहराई और बहुत बारीकी से स्ट्राटिजी बनाई गई थी कि जब आप ये कहें कि मोदी सरकार समधान के खिलाफ है तो अगली लाइन भी कहिए आपका आरक्षन खत्म कर देगी तो ये पूरी लाइन हुई मोदी सरकार समधान के खिलाफ है और आपका आरक्षन खत्म होने जा रहा ह चार सो सांसाद ला रहे हैं आरक्षन खत्म कर देंगे यह जो पूरी सर्किट बनी चक्रविव बना और उसी में मोधी सरकार फस्तो गई ही और प्रतीक के रूप में वो छोटी वाली जो पॉकेट साइज कॉंस्टिटूशन होती है बड़ी साइज नहीं पॉकेट साइज 600 र खत्रे में है सम्विधान अगर खत्रे में है तो आरक्षन खत्रे में है और यह पॉलिटिकल नेरिटिव काम कर गया बीजेपी वाले मान रहे हैं इसको अपनी बैठकों में उन्होंने बाते कहीं है कि दरसल सत्तपक्ष के खिलाफ एक नेरिटिव तयार किया गया कि 400 सांसा सम्विधान बदल देंगे और इसी कारण से हम चुनाव हार गए। उत्तरपीदेश में वी यह कहा जा रहा है करनाटक में बी यह कहा जा रहा है कि 400 का गेंबल हमें बड़ा नुकसाने साबित हुआ अब की बार 400 पार तो आते के साथ से सोधिया ने जेल में अख़बार तो आता ही है उन्होंने पढ़ा होगा कि जो मूड ऑफ दे सीजन क्या है समविधान बाबा साहब तो एक विक्तिगत कारण उनको और एक सियासी कारण राजनीतिक कारण क्यों क्यों कि आने वाले दिनों में उनको तैयारी करनी है विधान सभा चुनाओ की अरविंद केजरिवाल जेल से बाहर आ आते हैं तब भी करनी है खुदा ना खास्तागर वो नहीं आते हैं तब भी करनी है क्योंकि फरवड़ी में ही चुनाओ लेकिन मूल सियासत जो आम आदमी पार्टी की हैं वो ना सम्विधान है ना आरक्षन है ना कोई विक्ति विशेश है उनकी तो स्कूल सिक्षा स्वास थे मतलब इस तरहें की चीज़े वो अब तक करते आए हैं फ्री फ्री बीज वो जिस तरहें से कहते हैं कि जनता का पैसा है जनता में ही जा रहा है तो कोई दिकत नही है वो वाली जो पॉलिटिक्स थी क्या इस पर जो सम्मिधान वाली पॉलिटिक्स है यह जादा हावी हो गई और आने वाले वक्त की एक तरह से सुखबुगाहट भी है कि आप देखिए अब जो पार्टी स्कूल और उसकी बात करती थी वो भी अब यह रागलापने लगी है कि देखिए सम्मिधान है और सम्मिधान से हम बचे हैं और बाबा साब भीमराव मेट करने हमें बचाया है तो अब जो पॉलिटिकल चेंज आ रहा है वो क्या इसकी एक तस्दीक दे रहा है एक नजीर दे रहा है देखे एक तस्वीर इसलिए बन रही है ऐसी कि क्योई पूरे देश में अभी इस वक्त जो विपक्ष की राजनीत है वो आम तोर पर अगर आप देखें तो कॉंग्रेस के बताय लाइन पर चल रही है कॉंग्रेस ने एक तरह से वो भूमिका इस बार निभाई है कि जन अधिकारों के सवाल पर सरकार को घेरा जाए और बहुत से आरोब जमा कर लिये हैं उन्होंने उन अधिकारों को इन आरोबों की कसोटी पर कसा जाए और बोला जाए कि देखिए आपके यह अधिकार चले गए यह अधिकार जाने वाले हैं यह अधिकार माविश्य में जा सकते हैं और हर बार जब आप ये बोलते हैं तो एक बड़ा वर्ग जो कि आज की तारीक में उपेक्षित है, अभाव में जी रहा है, वो साथ आपके आता है और उसे रगता है कि अगर मेरी मुफलिसी है, मेरी गुर्बत है, मेरी मुश्केले है, मैं गरीब हूँ, तो इसका मतलब ये कि मौजुदा सरकार मुझे कुछ दे नहीं रही है, आज की तारीक में आम आदमी पार्टी के समर्थक कौन हैं दिल्ली में, आम आदमी पार्टी के समर्थक वो हैं, जोकि मुफलिस, गरीबी और गुर्बत जھیलते हैं, और इस बात से प्रसद्द रहते हैं, आर्विंद के आपको जोड लिया है ये बोल करके राजनीती वही करनी है दूसरी बात ये है कि लोग सवाचनाओं में आमादी पार्टी और कॉंग्रिस दोनों साथ लड़े साथ की साथो सीटे हार गए साथ की साथो सीटे तब भी हार गए थे जब लोग अलग अलग लड़े थे पर एक बारिक अंतर है हर सीट पर जो हार हुई है उस पे जो मार्जिन है वो कम हो गया है वो ड्रास्टिकली कम हो गया है फर्स करें कि नई दिल्ली सीट पर सोमनाद भार्टी बनाम बासुरी स्वराज तो वो हजारों में ताइब हुआ है तो यानि कि फासला कितना कम गया एक बड़ा वोट मैंक कॉंग्रिस का तब भी रह गया बाप जो दुसके कि पिछले कितने सालों से शासन में हैं अर्वेदी के जरिवाद साल दो हजार तेरह में पहली दफा आये थे तो उसके बाद से लेकर के देखिए एक ग्यारा साल हो गए तो आप ये पा रहे हैं कि कॉंग्रिस का वोट मैंक और साथ में मिल गया वोट मैंक आमाद्मी पार्टी का और उसने मिल करके उस फासले को कम कर दिया लोक सभा के चुनाओं में क्या विधान सभा चुनाओं आते आते अगर दोनों साथ रहते हैं तो फिर से सरकार बना पाएंगे इस बार देखिए सियासत जरा मुश्किल कर दी दिल्ली में भारते जनता पार्टी की जो अपनी एक ताकत है वो बहुत प्रचंड है और इनके तमाम बड़े नेता जेल के अंदर चले गए चाहे वो अर्विंद केजरिवाल हो सुदिया हो, संजय सिंग हो सतेंद रिजैन हो ये तमाम लोग जेल चले गए जो तैयारी होनी चाहिए थी ये वो जनाओं का लाब मिलना चाहिए था लोगों को आम हादी पार्टी की सरकार बिरोक्रिसी और LG से जूजती ही नजर आई और उस तरह से काम नहीं कर पाई ये हकीकत है साल 2020 से लेकर के 2025 की जो सरकार है ये वो सरकार नहीं है पानी भरा हुआ है दिल्लि में और हर बार जब आप ये बोलते हैं तो लोगों का विश्वास डोलता है आज की तारीख में आम आद्मी पार्टी कमजोर है वो पहली वाली आम आद्मी पार्टी नहीं है और आज की तारीख में जरूरत है उसे कि वो अपने आपको उस राजनीत से जोड़े जिसकी बात आप कर रहे हैं देश में विपक्ष की जो राजनीत है उसे जोड़े वरना उनके लिए चैलेंज बन जाएगा जो दो हजार पच्चेस फरवरी का विधान सभाचुनाव है वो चैलेंज बन जाएगा उसके लि बारिटी वाले करनहया कुमार भी चुनाव हार रहे हैं और मनुस्तिवारी जीत रहे हैं यानि कि एक सपोर्ट बेस तैयार है भारती जनता पार्टी का अगर इसमें वो कहें कि हम अकेले लड़ेंगे फिर से चुनाव आमादमी पार्टी किसी साथ नहीं करेगी समझगा त तो हो सकता है कि यह सुदिया जी की अपनी एक लाइन हो जो उन्होंने जेल में बनाई हो कि अब जरूत है हमें कि जो लार्जर उपोजिशन है उसके साथ चला जाए और इसलिए बाबा साहब की बात लार्जर उपोजिशन कर रहा है उन्होंने भी निकल करके बाबा साहब अच्छा कहा जाता है कि आप जितना नीचे गिरते हैं फिर उतना उपर भी जाते हैं तो आमादमी पार्टी जितना नीचे गिरी तमाम जो आमादमी पार्टी का जो उपर का तपका था जितने बड़े बड़े नेता थे वो सब जेल में अब धीरे धीरे करके सब वापस भी संज़ सिंग पहले वापस सहब सब्सके वाप में बाहर कि यह उनके लिए पर यह तीन नेथा बाहर आए बाहर कर भारतिय जनताब पार्टि इस तरह से ! ड्रू बाहर कर रही हो इस बात का परचार परसा करेंगे और इसका भी फाइदा क्या चुनावी तोर पे आमादमी पार्टी को या फिर सम्विधान वाली लाइन लेते हुए पुरे विपक्ष को होने जा रहा है देखे चुनाव जब हो रहे थे लोग सभागे तो उस वक्त आपको याद होगा कि एक लाइन दी गई थी कि वोट से करेंगे चोट जेल में केज रिवाल का फोटो लगाया गया था लेकिन वो तो असर नहीं किया कोई बहुत प्रचंड वोटो का ट्रांसफर वो तो साथ आगाए कॉंग्रेस और बीजेपी तो मारजीन कम गया लेकिन कोई आमूल चूल बदलाव नहीं हुआ अब ये बाहर अगर आ जाते हैं ये जब सम्विधान के उससे जुड़ रहा है और फिर इन बातों का जिक्र होगा कि देखिए एडी सीबियाई भी है एक तो हग मारने की कोशिश भारतिय जनलता पार्टी कर रही है उपर से एडी और सीबियाई का दूरुपियोग दूसरों को दबाने के लिए किया जा रहा है निताओं को दबाने एक तीर से आपको दबाया जा रहा है, दूसरे से हमको दबाया जा रहा है, निशाना बनाया जा रहा है, तो फिर शायद इसका और ज़्यादा इंपक्ट हो, अब अगर आप ये कहेंगे, तो फिर आप उसी नरीटिव को दोराएंगे ला, जो आल्रेडी पहले से राहूल गा संधी जेल जाके नहीं आए, उद्धाव ठाकरे जेल जाके नहीं आए, लेकिन हा, संजाज सिंग जेल में गए थे, पर जहां तक सवाल है, नाशनल हेरल्ड केस का, उसमें तो बेल पे है, नहीं बेल पे है, लेकिन इतना बड़ा, इतने दिनों तक जेल में, 17 महीने है, कुछ लोग, कुछ लोग जेल नहीं गए, लेकिन वो एडी के नेट में है, भई अभी तक जेजस्वी आदब, वो तो जेल नहीं जाना पड़ा है, आप सुनिये, वो कितना एडी के बारे में आपको सुनाते हैं, लेकिन एक लगाम रहती है ना, कि लगाम है हाथ में, लेकिन नहीं है तो बाहर ही, हाँ, वो रहती है, लेकिन जो लार्जर एक पिक्चर बन रही है, उस लार्जर पिक्चर में आप जेल गए हों, या न गए हों, एडी सीवी आ ये कैसा मुद्दा है, जो कि रहेगा मुद्दा, उसका दुरूपयोग हमें परेशान करने के लि करके खड़ा कर दिया है, कोई अलग राजनीत जो करना चाहते है, अर्विंद के जिरिवार, अब शायद वो पॉसिबल नहीं होगी, देखिए इस बात को याद रखिएगा, जो बेस्ट टाइम था आम आद्वी पाटी का, पिछले कुछ सालों में था, उस तरह का बेस्ट माम लड़ा, वहाँ अच्छी खासी वोट संक्या लेकर की आए, गुजरात उसका एक उदारन है, गवा उसका एक उदारन है, कई जगा भारती जिन्ता पार्टी की जीत ही इसलिए हुई, क्योंकि वहाँ पर काउनिस के खिलाफ खड़े हो गया, आम आदमी पार्टी और मा तूफान आता है, तो जो अकेला और सीधा खड़ा रहता है, वो तूट जाता है, तो अभी तक अर्विन केजरिवाल जी, नहीं हम अकेले रहेंगे, सब चोर हैं, एक नमबर के चोर हैं, सब राजनितिक तोर पर अपना फाइदा देख रहे हैं, हम नहीं देख रहे हैं, अ पर आद वो अपने आपको समाल लें, और अपनी राजनितिक को आगे बढ़ा पाएं, मुझे जासा नजरा आते, सब वह हैं, ये करने के अलावा उनके पास और कोई आप्शन भी तो नहीं है, आज की तारीफ में, अगर वो विपक्स से साथ अपने आपको जोड़ लेते ह तो बहुत अच्छी बात है उस विपक्स के साथ जो एक निस्चित लाइन पर लड़ रहा है, वो निस्चित लाइन जो अभी तक नहीं थी, उलेक्शन से पहले तक तो नहीं नजरा रही थी, लेकिन हाँ, अब नजरा रही है, लेक्शन के पहले בी थी, वो नतीज़ें के वज़े से आए कि कास्ट सेंसस होना चाहिए नहीं मतलब इलेक्शन के माहौल में ही वहीं चीज़े गड़ी गई और उसके बाद उनका जो असर हुआ है वो मतलब विपक्ष ने जो तैयारी किये है वो फाइदे मंद रही है तो विपक्ष की तैयारियों का असर है कि आज भा पाते हैं कि वक्ष विल जैसा बिल जो कि पहला बिल था नई सरकार का उसे ठेंडे वस्ते में डालना पड़ा जो इन पार्लामिंटरी कमीटी में भेजना पड़ा गया तो यह एक नई निश्चत दिशा विपक्ष की हो गई है एक अलग विपक्ष बन करके तयार हो है और 240 सीटे भारती जिन्ता पार्टी की जो है वो कम नहीं होती है पहले बहुत सारे लोग यह कहते थे एलेक्शन से पहले की राहूल गांधी को हम लीड नहीं करने देंगे हम लीड करेंगे या फिर हमें मौका दिया जाए लेकिन अब जो परिस्तितिया इस्तितिया बनी है उसमें लीडर ऑफ ऑपोजिशन बन गए हैं सिर्फ इसलिए नहीं रहूल गांधी लीड कर रहे हैं उन्होंने जो कमान समाली है और उसमें थोड़ा बहुत मजबूती दी है कि स्थिरता दी है विपक्ष को इसलिए वो उनकी उनकी जो स्विकारिता है वो विपक्ष के अंदर बढ़ी है उनकी वो मुद्दे जोड़ रहे हैं उनसे जो की पहले से उन्हीं मुद्दों की राजनीत कर रहे थे इसलिए स्विकारिता बढ़ी है पिछडों की राजनीत आरक्षण की राजनीत कास्ट सेंसस की राजनीत यह राजनीत नहीं थी कांग्रिस की तो लो जो मुद्दे आपको जातिय गोलबंदी की तरफ ले जाते हैं। जातिय राजनीत में फाइदा उन्ही नेताओं को होता है जो उस जाते विशेश से आते हैं। जातिय गोलबंदी की तरफ ले जाते हैं। बहुत बताता नहीं है कि क्या दिशा तै हो गई है। से जादा बड़ी बात ये है आज की तारीक में कि लोग कैसे देखते हैं। ये मुद्दे क्या मोदी जी फुल्फिल कर रहे है। वक्त बदल गया है क्या। पिछला चुनाव वाट्साप का चुनाव था। इस बार यूट्यूब पर जितने इस तरह के वीडियो बने उन्होंने ओपिनियन शेप किया। पिछली दफ़ा 2019 में वाट्साप ने ओपिनियन शेप किया। तो तीजी बदल रही है। लोगों को शायद अब कम लगने लगा है कि मोदी जी उनके मुद्दों को आकार देते है। अब चलिए बदलते दोर में आम आदमी पार्टी भी क्या बदल रही है। उसकी राजनीती भी क्या बदल रही है क्योंकि आपने जैसे बताया 2013 में पहली बार सरकार बनाई था। ग्यारा साल बाद क्या नए शेप में नए मुद्दों के साथ अपने आपको जोड़ते हुए अर्विन केजिवाल की बाते हैं और अब क्योंकि माफ के जगा मनीस सौधिया की बाते हैं और अर्विन केजिवाल भी जब बाहर आते हैं तो क्या कहते हैं क्या वो भी इसी तर होने की कोशिश कर रही है आपको क्या लगता है मताइए बहुत बहुत शुक्रियां